ए और बी एक कार्य को बारह दिन में, बी और सी आठ दिन में और सी और ए छह दिनों में कर सकते हैं। बी उसी कार्य को अकेले करने में कितना समय लेगा? चलिए भाई, ए और बी है, उसी कार्य को कितने दिन में करते हैं? बारह दिन में। बी और सी है, उस कार्य को कितने दिन में करते हैं? आठ दिन में। और सी और ए उस कार्य को कितने दिन में करेंगे? छह दिन में। अब बताइए भाई, काम होगा कितना? मुझे बता दीजिए एक बार काम होगा कितना, थोड़ा सा एक बार आइडिया लग जाए। देखिए भाई, बारह, आठ और छह का एलसीएम कितना आता है? चौबीस। आप कहोगे जी कि कुल काम है वो कितना है? चौबीस है। ठीक है, अगर कुल काम आपका चौबीस है तो ए और बी दो यूनिट काम करेंगे, ये डेली के तीन यूनिट काम करेंगे और ये चार यूनिट काम करेंगे। अगर कहने को तो ए भी दो बार है, इधर बी भी दो बार है, सी भी दो बार है, तो कहने का मतलब दो और तीन पांच और चार नौ यूनिट ये काम कर सकते हैं। लेकिन नौ बटे दो कर दूंगा मैं, तब ये ए और बी और सी तीनों का काम आ जाएगा। चीजें समझ रहे हो? नौ बटे दो कर दिया मैंने, या यूं कह लो कि ये आ गया चार पॉइंट पांच की एफिशिएंसी आ गई तीनों की मिल करके। अब देखिए, आपसे सिर्फ यही पूछा है कि बी उस कार्य को अकेले करने में कितना टाइम लेगा। ए, बी और सी की एफिशिएंसी अगर चार पॉइंट पांच है, लेकिन आपको तो बी पूछा है, तो जहां पर नहीं है उसकी एफिशिएंसी देखिए, सी और ए की एफिशिएंसी चार है। कहने का मतलब अगर A plus B plus C की चार पॉइंट पांच है और इसमें से अगर मैं ए प्लस सी की एफिशिएंसी कितनी है, चार है, ये घटा दूंगा तो मेरे पास किसकी एफिशिएंसी आ जाएगी, मेरे पास बी की एफिशिएंसी आ जाएगी। बी की एफिशिएंसी कितनी आई, जीरो पॉइंट पांच। कहने का मतलब बी की एफिशिएंसी आ गई आधी, और टोटल काम है मेरे भाई चौबीस, और उसको आधी एफिशिएंसी से करूंगा। अब आपको पता है चौबीस को आधे से डिवाइड करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा तो यानी कि एक बटे दो होगा, इधर दो बटे एक, तो वो काम कितने दिन में हो जाएगा, अड़तालीस दिन के अंदर उस काम को कंप्लीट हो जाएंगे। अड़तालीस डेज उस काम को टाइम लगेगा उस काम को होने में। कोई दिक्कत है मेरे भाइयों? किसी भी तरह की कोई समस्या आ रही है? बिल्कुल इजी सा प्रश्न है। ए, बी और सी, अब ध्यान देना यहाँ पर फर्क इतना ही है कि दो और तीन पांच और चार, जो नौ यूनिट काम हो रहा है वो A plus B plus C तो है, लेकिन ए दो बार है, बी दो बार है, सी दो बार है, इसलिए हमने क्या करा, उस काम को आधा कर दिया। तो आधा कर दिया तो हमारे पास A plus B plus C की टोटल एफिशिएंसी आ गई कि उस कार्य करने की क्षमता कह लो, कार्य कुशलता कह लो, फोर पॉइंट फाइव आ गई। अब यहाँ पर आपसे पूछा था बी, ऐसा जो यहाँ पर लो कि जिसकी एफिशिएंसी बी की नहीं दी हुई है, तो सी और ए, जब A plus B plus C में से ए और सी की एफिशिएंसी में माइनस कर दूंगा तो मेरे पास बी की एफिशिएंसी बच जाएगी। अब बी की एफिशिएंसी बच जाएगी, टोटल काम फोर्टी, ट्वेंटी फोर है, जब आधा काम हो रहा है तो फोर्टी एट डेज में पूरा काम हो जाएगा। कोई।